फंक्शनल आइसोमेरिज्म करा रहा था मैं आपको, है ना? तो जरा बना के दिखाओ। मैंने क्या बताया था कि एसिड का जो फंक्शनल आइसोमर होगा वो क्या होगा? एस्टर, है ना? एस्टर, कुछ और भी हो सकता है, एस्टर, है ना? चलो करके दिखाओ। C H three C H two C O O H, बनाओ जरा इसके फंक्शनल आइसोमर। तीन बनेंगे। देखो ये एसिड है ना, आईयूपीएसी नेम पता है इसका, one two three propanoic acid. इसको क्या बोलते हैं? डॉन फंक्शनल ग्रुप, है ना? एसिड है, इसकी रिएक्शन NaOH से कराएँगे तो होगी क्या? बताओ भाई। ये वन टू थ्री ये है प्रोपेनोइक एसिड। अगर इसकी रिएक्शन, ये COH ग्रुप है, कार्बोक्सी ग्रुप बोलते हैं, अगर इसकी रिएक्शन NaOH से कराओगे तो होगी क्या? क्यों भाई, यस और नो? NaOH से होगी यार, नो कैसे कह रहे हो तांसु? NaOH तो बेस होता है, अगर इससे रिएक्शन कराओगे तो होगी। C H two C O minus N A plus, Na से होगी बिल्कुल, ओ से अटैच हाइड्रोजन है, Na से भी होगी, है ना। बीच बीच में सोचते हो सर ये क्या करने लगते हैं, है ना। O माइनस Na प्लस, और कौन सी गैस निकलेगी? H टू। NaOH से क्या निकल रहा था? पानी, है ना। ये तो हमने नाइन टेन में ही पढ़ा हुआ है। तो COH जो है एसिडिक ग्रुप है, एक्वस NaOH से भी रिएक्ट करेगा, सॉल्ट बनाएगा, Na से तो करेगा ही, ये बना लिया, ठीक है। और एक क्या बताया था? सोडियम बाइकार्बोनेट, NaHCO3, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट। इसमें से क्या निकाल देता है? CO2, और क्या बनेगा? C H three C H two C O minus N A plus plus C O two plus H two O. C O two किसमें से निकाला? इसमें से। अगर ये C14 होता तो क्या होता ये? C14। बोलो भाई, पता है ना ये? यस और नो? बता रखा है यूपीएससी में, है ना, ठीक है। इसका फंक्शनल आइसोमर क्या बना? C H three C O O C H three, है ना। अब देखो क्या ये Na से रिएक्ट करेगा? नहीं करेगा भाई, एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, O से अटैच हाइड्रोजन नहीं है, तो ये Na से रिएक्ट करेगा? नहीं करेगा। पर इन दोनों का, इन दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, पर यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप एसिड है, यहाँ फंक्शनल ग्रुप एस्टर है, ठीक है। तो फिजिकल प्रॉपर्टी भी चेंज हो गई और केमिकल प्रॉपर्टी भी चेंज हो गई। ये Na से रिएक्ट कर रहा है, ये Na से रिएक्ट नहीं करेगा, ठीक है। ये NaOH से रिएक्ट करने पर एसिड बेस रिएक्शन दे रहा है, ये NaOH से रिएक्ट करने का पर एसिड बेस रिएक्शन नहीं देगा, रिएक्ट तो करेगा ये, पर एसिड बेस रिएक्शन नहीं देगा, कोई और ही रिएक्शन दे देगा, ठीक है। बोलो, नोट कर लिए?
और बनेगा। अच्छा और बनेगा तो बनाओ जरा। अच्छा इसका नाम क्या होगा? मिथाइल इथेनोएट, मिथाइल इथेनोएट, ठीक है। हम्म, और ये बन जाएगा सी एच बनाओ, एच लो, C O O C H two C H three, इसका नाम क्या होगा? इथाइल नहीं, मिथेनोएट, मिथेनोएट। आईयूपीएसी एक बार रिवाइज जरूर कर लेना स्पीड से, भूल गए होगे, ठीक है। अब एक बार ना आपको इसके बना के दिखाने हैं आइसोमर, जैसे ये सी एच थ्री आराम से समय लेके सी एच टू, चलो एक को ले लें C H two C O O H, इसके बना के दिखाओ आइसोमर्स, टोटल आइसोमर और आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर भी है ना, structural isomer, chain, position, functional, सब बना के देखो और नाम भी लिखो, ठीक है। पहले फंक्शनल बनाओ सारे, फंक्शनल आइसोमर बनाओ पहले इसके, बनाओ जल्दी, और आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर भी, फंक्शनल फिर आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर। भाई डेफिनेशन क्या होती है? Compound having same molecular formula but differ in functional group. तो फंक्शनल ग्रुप कुछ और भी हो सकता है क्या? एसिड का फंक्शनल आइसोमर अल्कोहल हो सकता है क्या? इपॉक्सी हो सकता है क्या? कीटोन हो सकता है क्या? एल्डिहाइड हो सकता है क्या? सारा दिमाग चलाया करो, ठीक है। बेसिक डेफिनेशन ध्यान रखो। अब बनाओ, चलो। हम्म, बहुत सारे बन सकते हैं। देखो पहले तो चलो इसका ये बना लो, C H three C H two C O O C H three है ना। फिर ये बना लो C H three C O O C H two C H three, ठीक है। फिर ये बना लो H C O O C H two C H two C H three, ठीक है। तो ये सारे आपस में फंक्शनल आइसोमर, ये इसका, ये इसका, ये नहीं है आपस में फंक्शनल, है ना। इसका ये भी है, लिख लो one two three four five, देखो ये नहीं बन सकता है, C H two double bond C H, ठीक है, C H two C H O, ये बना दो ओ, दो चाहिए, एक को यहां ले लो, C H two C H O, देखो एक बार, carbon one two three four, four है ऊपर, हाइड्रोजन दो तीन और दो पाँच और एक छह, तीन और दो पाँच और दो नहीं, कुछ बराबर तो नहीं करते हमने, हाइड्रोजन सी एच ओ, अच्छा ठीक है ना, ये ले लो C H two O H, ठीक है भाई। अब देखो कितने हो गए, दो तीन और दो पाँच दो सात और एक आठ, इधर भी कितने हैं, तीन और दो पाँच दो सात और एक आठ, ठीक है ना। अब आप देखो इसका फंक्शनल आइसोमर ये भी तो बन गया, अल्कोहल है, ईथर भी है, है ना। इस तरह से काफी सारे बना सकते हो, ठीक है, और भी बना सकते हो, C H two O H C H double bond C H C H two H, ये भी तो होगा, चेक करो जरा, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, ऑक्सीजन दो है, ये भी तो है। अच्छा डीयू कितना होगा इसके अंदर, एक है, है ना, सब में डीयू कितना आएगा, वन ही आएगा, तो डीयू एक है तो डबल बॉन्ड आ सकता है, रिंग भी तो आ सकता है, और बना के देखो सर बन सकता है क्या, क्या बन सकता है, हम्म तो ऐसा नहीं है कि इसके सारे आइसोमर पूछ ले तो बहुत सारे हो जाएँगे, पर पूछ सकता है कि कितने अल्कोहल वाले बन सकते हैं, कितने ईथर और अल्कोहल वाले बन सकते हैं, है ना। तो टोटल तो फिर बहुत ज्यादा हो जाते हैं, टोटल पूछता है तो, पर इसके काफी सारे बना सकते हो। चलो बनाओ जितने बना सकते हो ना, बाकी घर से बनाना। और इनका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर भी आपको लिखना है, लिख के सेंड करना है सबका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर, रिवीजन भी होगा एक तरह से। हाँ वो तो ऑक्सीजन की पोजीशन तो चेंज कर सकते हो, फंक्शनल आइसोमर बना के देखो पहले के सेवन, और क्या बन सकता है, C H three C O C H two C H two O H भी तो बन सकता है, तीन और दो पाँच दो सात और एक आठ, eight C H three C O C H two O C H three बन सकता है, नाइन सी एच ओ ये एल्डिहाइड, एल्डिहाइड कीटोन भी functional isomer, C H two C H two O C H three तो बन सकता है, है ना। और बहुत सारे बन सकते हैं, बना के देखना सारे फंक्शनल आइसोमर। टेन, आप ये भी तो बना सकते हो, चार कार्बन मैंने ऐसे लिख दिए, ये ओ एच और ये ओ एच, देखो जरा है क्या ये, एक बार चेक करो, दो दो चार पाँच छह सात आठ, दो ऑक्सीजन है, है ना, ये भी बन सकता है।
रिंग चेन आइसोमर बोलेंगे इसको, रिंग चेन आइसोमर। ये चेन थी, ये रिंग बन गया, रिंग चेन आइसोमर, ठीक है ना। ट्रायंगल भी बन सकता है, बिल्कुल सही है, है ना। ये भी तो बन सकता है, देखो इसको ऐसे ले लो, ऐसे यहाँ ओ एच ले लो, और ये सी एच थ्री देखना एक बार जरा, चेक करना, ये भी बनेगा क्या? नहीं, ये भी है सर, ओ बीच में भी लगा दो, ठीक है, बिल्कुल लगा सकते हो, ऐसे बहुत सारे बना सकते हो, ठीक है। तो आपको फंक्शनल आइसोमर बना के देखने हैं, ओ एच ग्रुप भी आ सकता है, ईथर भी आ सकता है, इपॉक्सी भी आ सकता है, हाँ कीटोन भी लगा सकते हो, ठीक है ना। तो समझे, तो टोटल नंबर ऑफ आइसोमर निकालने का कोई फॉर्मूला नहीं होता। क्वेश्चन आएगा तो वो इसमें से ही कुछ पूछ सकता है कि बताओ कितने डाई हाइड्रोक्सी बन सकते हैं इसके, कितने मोनोहाइड्रोक्सी विद ईथर बन सकते हैं, कितने साइक्लिक बनेंगे, ठीक है, ऐसे पूछ सकता है। और टोटल आइसोमर तो आप बना बना के परेशान हो गए, बहुत सारे बन सकते हैं, हाँ कुल मिला के बहुत सारे बन सकते हैं, ठीक है। चलो आपको अभी और भी बनेंगे इसके फंक्शनल आइसोमर, उनका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर करके देखना, ठीक है। और देखो सुनो ध्यान से, थोड़ा सा और देख लेते हैं इसके बारे में ना। अब ये क्या है, फंक्शनल ग्रुप क्या है इसके अंदर, कार्बोक्सिलिक एसिड। इसकी रिएक्शन NaOH से कराऊं तो क्या होगी, क्यों भाई, इसकी रिएक्शन अगर मैं NaOH से कराऊं तो होगी, होगी। Na से कराऊं तो क्या होगी, होगी। सोडियम बाइकार्बोनेट से कराऊं तो क्या होगी, होगी। अब ये एस्टर है, बताओ इसकी रिएक्शन अगर मैं Na से कराऊं तो क्या होगी, इसकी रिएक्शन सोडियम बाइकार्बोनेट से कराऊं तो क्या होगी, इसकी रिएक्शन NaOH से कराऊँगा तो होगी तो, लेकिन एसिड बेस होगी तो, पर एसिड बेस नहीं होगी। भाई एसिड बेस में क्या होता है, OH माइनस है, H को हटाता है, यहाँ तो OH माइनस एन C पे अटैक करेगा। तो अभी तो चलो इतना ही ध्यान रखो, होगी तो पर एसिड बेस नहीं होगी। वासुब्रेन कह रहा सपोनिफिकेशन होगी, बिल्कुल सही, नाइन टेन में पड़ा हुआ है, होगी तो सपोनिफिकेशन होगी, है ना, एसिड बेस नहीं होगी। ये नाइन्थ में भी जो पढ़ा हुआ है उसको रिकॉल करने की कोशिश किया करो, कि बहुत सारा रटना मुश्किल पड़ जाता है, और साथ साथ पुराना रिवाइज करने की कोशिश करो। आइसोमेरिज्म चल रहा है तो आप आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर को देखो, ठीक है भाई। चलो ऐसी करो, इसको देखो, ये भी क्या एस्टर है, तो सेम ऐसी रिएक्शन होंगी केमिकल, Na से नहीं करेगा, सोडियम बाइकार्बोनेट से CO2 को नहीं निकालेगा। एस्टर की जो बेटा स्मेल स्मेल होती है ना, वो फ्रूटी स्मेल होती है, पढ़ा हुआ है नाइन टेंथ में, एस्टर की स्मेल फ्रूटी स्मेल। चलो ये भी एस्टर है, है ना, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर लिख लोगे। और अब ये बताओ, ये जो है ये, ये Na से रिएक्ट करेगा क्या?
क्यों भाई? यस और नो? Na से रिएक्ट करेगा? करेगा। O से अटैच हाइड्रोजन है, Na से रिएक्ट करेगा क्योंकि O से अटैच हाइड्रोजन है। पर बेटा NaOH से रिएक्ट ये नहीं करता, एक्वस NaOH से रिएक्ट नहीं करेगा, क्योंकि इतना ज्यादा बेसिक नहीं होता कि इतना ज्यादा एसिडिक नहीं होता कि एक्वस NaOH से रिएक्ट कर जाए। तो ध्यान रखना एलिफेटिक अल्कोहल, कौन सा? Aliphatic alcohol, aliphatic alcohol single bonded carbon से, sp3 carbon से जो OH है वो NaOH से रिएक्ट नहीं करेगा। इसको लिखो एलिफेटिक अल्कोहल, जैसे ये है CH3 CH2OH, sp3 carbon से OH अटैच है तो वो एक्वस NaOH से रिएक्ट नहीं करता। लेकिन अगर OH sp2 carbon से है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार आएगा आपको एनसीईआरटी में, ट्वेल्थ में भी मिलेगा, तब ये रिएक्ट कर जाता है। इसका मतलब sp2 carbon से अटैच OH का एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा होगा। इसको लिखो, वैसे कई बार आएगा। हाँ, फिनॉल वाला एग्जाम्पल, ये फिनॉल है, sp2 carbon से OH है, इसे कहीं डिब्बे में बंद करो, एनसीईआरटी में भी आएगा, बोर्ड में भी पूछा गया है, आईआईटी मेडिकल में भी पूछा गया है, क्योंकि हमें क्या, हमें कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई एक्वस NaOH है तो इससे, जब इससे रिएक्ट कर रहा है तो इससे भी करना चाहिए, है ना। ये फिनॉल है, sp2 carbon से OH है और ये sp3 carbon से है, तो भाई sp2 carbon से अटैच वाला ज्यादा एसिडिक होता है, ज्यादा एसिडिक होता है। फिलहाल लिख लो, रीजन एसिडिक बेसिक कैरेक्टर में आएगा। एक बार पॉइंट रिपीट कर दूं, देखो बेटा, एक्वस NaOH उस OH से रिएक्ट नहीं करेगा जो OH sp3 carbon से अटैच होगा, लेकिन sp2 से अटैच होगा तो वो रिएक्ट करेगा। ये बीच बीच में इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आ जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। हालाँकि इससे रिलेटेड नहीं है, आइसोमेरिज्म से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट है तो लिख लिया करो साथ साथ। प्रोडक्ट क्या होगा फिनॉल के साथ? बेटा प्रोडक्ट फिनॉल के साथ होगा ये O minus N A plus, ये फिनॉक्साइड आयन फिनॉल के साथ, इसमें नहीं बनेगा। इसका के इक्विलिब्रियम लेस देन वन लिखोगे और इसका के इक्विलिब्रियम ग्रेटर देन वन। के इक्विलिब्रियम मतलब concentration of product upon reactant less than one, product reactant की तरफ ज्यादा होगा। चलो आगे देखो, ऐसे ही नीचे आ जाओ इसमें। अब एक चीज और बताओ, क्या ये बी are to water से रिएक्ट करेगा? याद करो मैंने आईयूपीएसी में बताया था, बी are to water या अल्कलाइन के एम एन ओ फोर करेगा, क्योंकि इसके अंदर क्या है? डबल बॉन्ड है। मैंने आपको लिखाया था टेस्ट फॉर अनसेचुरेशन, याद आया? Test for unsaturation, double bond या ट्रिपल बॉन्ड है ना, किससे रिएक्ट कर जाता है? B R two water. B R two water का ब्राउन कलर होता है, ब्राउन कलर को अनसेचुरेटेड कंपाउंड क्या करते हैं? डिकलराइज करते हैं। हाँ, एक बच्चा लिख रहा है सर बेंजीन आपने बताया था, नहीं वो एक्सेप्शन था। बेंजीन में डबल बॉन्ड होने के बाद भी वो टेस्ट फॉर अनसेचुरेशन नहीं देता, है ना। क्यों नहीं देता? एरोमेटिक है वो, स्टेबल है, है ना, याद है। हाँ अच्छा, बेयर्स रिएजेंट क्या होता है? Cold alkaline KMnO4। Cold alkaline KMnO4 के पिंक कलर को डबल या ट्रिपल बॉन्ड क्या करते हैं? डिकलराइज करते हैं, पता है, ठीक है। तो देखो ये बेटा Na से भी रिएक्ट करेगा। अब हम क्या करते हैं कि नहीं दो कंपाउंड को रिएजेंट की मदद से सेपरेट कर सकते हैं, डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि ये रिएक्ट कर रहा है, ये नहीं कर रहा। इसका मतलब ये अल्कोहल हो सकता है, ये एसिड हो सकता है, ये एस्टर हो सकता है, ये रिएजेंट की मदद से, है ना। तो बीच बीच में आएँगे, लास्ट में एक साथ सारे लिखाए जाएँगे, तो बीच बीच में हम पढ़ते जाएँगे रिएक्शन वाइज, तो हमें याद करना थोड़ा सा इजी पड़ेगा। नहीं बेटा एल्कलाइन केएमएनओ4 से तो रिएक्ट करेगा ये, है ना, पिंक कलर को डिकलराइज करेगा। हाँ बेंजीन नहीं करता। चलो आगे भी आएँगे, ये तो कई बार आना है, आगे रिएक्शन पढ़ोगे ना तुम हाइड्रोकार्बन की तब भी आएँगे, पर मैं पहले इसलिए बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, बाद में दोबारा करोगे तो कुछ ना कुछ तो याद रहेगा ही, फायदा तो होता ही है। अब ये बताओ, ये बी are to water से रिएक्ट करेगा? Yes, B are to water से करेगा, एल्कलाइन केएमएनओ4 से करेगा, ठीक है, Na से करेगा, Na से करेगा, ओ से अटैच हाइड्रोजन है, एक्वस NaOH से नहीं करेगा, sp3 carbon से अटैच है, एक्वस NaOH से नहीं करेगा, ठीक है। बोलो सोडियम बाइकार्बोनेट में से CO2 को निकालेगा? सोडियम बाइकार्बोनेट में से CO2 को निकालेगा या नहीं निकालेगा? नो, नहीं। तुम सामने बैठ के गलत बता रहे हो। नहीं, सोडियम बाइकार्बोनेट में से CO2 को कौन निकालते हैं? एसिड होता है, है ना, जिसका भी एसिडिक करेक्टर H2CO3 से ज्यादा, H2CO3 से ज्यादा। रीजन भी बताया था, फिर बताऊँगा आगे जब एसिडिक बेसिक करेक्टर हम पढ़ेंगे, ठीक है। जब तक रीजन बताऊँगा तुम्हें याद हो चुका होगा सारा ये। अब इधर आ जाओ, देखो इसमें OH भी है, C double bond O भी है, दोनों है, ठीक है। ये भी फंक्शनल आइसोमर है, अब आगे अपने आप देखना, ठीक है। अब जैसे ये है, ये Na से रिएक्ट करेगा, है ना, ये Na से करेगा नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ से O, O से अटैच हाइड्रोजन नहीं है। दोनों सोडियम बाइकार्बोनेट में से CO2 को, दोनों, ये दोनों सोडियम बाइकार्बोनेट में से CO2 को निकालेंगे या नहीं निकालेंगे? बोलो, नहीं निकालेंगे। चलो आगे आ जाओ, ये Na से रिएक्ट नहीं करेगा, ये Na से रिएक्ट करेगा क्या? क्योंकि O से अटैच हाइड्रोजन है, ठीक है। चलो देख लेना, बहुत सारे बन जाएँगे इसके। अब एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का एल्डिहाइड का होता है बेटा कीटोन, और क्या हो सकता है देखेंगे, है ना। एल्डिहाइड का कीटोन जरा जल्दी से बनाओ। C H three, C H two, C H two, C H O, क्या क्या हो सकते हैं? ये तो एल्डिहाइड है और ये कीटोन। अच्छा, इन दोनों को डिस्टिंग्विश करना हो, इन दोनों को डिस्टिंग्विश करना हो, है ना, तो रिएजेंट मैं आपको बताता हूं। एक होता है बेटा टोलेंस रिएजेंट, जरा लिख लो, नहीं समझ में आए कोई बात नहीं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, इलेवेंथ में पढ़ेंगे, है ना, लेकिन फिर भी लिख लो टोलेंस रिएजेंट, है ना। ये होता है बेटा A G N O three plus N H four O H, ammoniacal silver nitrate, या ए जी टू ओ लिखा हो, या ए जी एन एच थ्री का होल ट्वाइस प्लस, है ना, ए जी का प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर होता है। ध्यान रखना, इसको बोलते हैं टोलेंस रिएजेंट। ये टेस्ट फॉर एल्डिहाइड होता है, टेस्ट फॉर, ये होता है test for aldehyde, aldehyde, test for aldehyde. अगर इसकी रिएक्शन, टोलेंस रिएजेंट की रिएक्शन एल्डिहाइड से कराओगे तो सिल्वर मिरर मिल जाता है। खुद रिड्यूस हो गया, देखो एजी प्लस है बेटा, एजी प्लस वन है, एजी प्लस वन से प्लस, एजी प्लस वन से जीरो, खुद टोलेंस रिएजेंट रिड्यूस हुआ तो इसे क्या करेगा? अरे खुद रिड्यूस होगा तो दूसरे को क्या करेगा? खुद रिड्यूस होगा दूसरे को क्या करेगा? ऑक्सीडाइज। दूसरे को क्या करेगा? Oxidise. C H three, C H two, C H two, C O minus oxidation, इसको एसिड में कन्वर्ट करने की कोशिश करेगा। बस इतना याद रहे तो ठीक है, नहीं तो ट्वेल्थ में आएगा। हाँ, एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड बना देगा, बिल्कुल सही है, है ना। ये टोलेंस रिएजेंट होता है बेटा। कीटोन की रिएक्शन टोलेंस रिएजेंट से नहीं होती, नहीं देता। देखो ये, ये सीओ, ये एल्डिहाइड है, सीओ के बगल में एच, ये इस एच की वजह से इसका जो रिड्यूसिंग नेचर है ना भाई, ये तो रिड्यूसिंग ही हुआ ना, इसका रिड्यूसिंग नेचर हुआ ना भाई, ये इसको तो रिड्यूस कर रहा है टोलेंस रिएजेंट को, एजी प्लस से एजी में ला रहा है, तो रिड्यूसिंग नेचर एल्डिहाइड का इस हाइड्रोजन की वजह से होता है, रिड्यूसिंग नेचर एल्डिहाइड का इस हाइड्रोजन की वजह से होता है, यहाँ है नहीं, तो ये टोलेंस रिएजेंट से रिएक्ट नहीं करेगा। एक मैंने आपको बताया था फेलिंग सॉल्यूशन, याद है? फेलिंग सॉल्यूशन जरा लिख लो जरा, फेलिंग सॉल्यूशन, फेलिंग सॉल्यूशन होता है पता है C U S O four plus sodium potassium tartrate. अब टार्ट्रेट क्या होता है अभी जरूरत नहीं है, सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, ये भी टेस्ट फॉर एल्डिहाइड होता है, ये भी टेस्ट फॉर एल्डिहाइड, कीटोन इसके टेस्ट को नहीं देते हैं, अभी फिलहाल इतना ध्यान रखना है, ठीक है। चलो अब इसके और भी बता दो तो और क्या बन सकते हैं भाई। एल्डिहाइड का कीटोन बन गया, दोनों फंक्शनल आइसोमर है, फिजिकल प्रॉपर्टी भी अलग हो गई, केमिकल प्रॉपर्टी भी अलग हो गई, ठीक है, फिजिकल प्रॉपर्टी भी अलग, केमिकल प्रॉपर्टी भी अलग हो गई। और क्या बन सकता है इसका, ये बन सकता है C H two double bond C H, C H two, C H two H, unsaturated alcohol, unsaturated alcohol. देखो कुछ ये ऐसा रटना नहीं है हमें कि एल्डिहाइड का कीटोन ही बनता है, बेसिक समझा करो कितने आइसोमर बन रहे हैं क्या है, उससे ज्यादा मतलब नहीं होता। क्वेश्चन जनरली मिलेगा बेसिक से। इसके और क्या-क्या बन सकते हैं, एल्डिहाइड का क्या अल्कोहल बन सकता है, अल्कोहल बनेगा तो कौन सा बनेगा, है ना। हम्म, उसको तो सर अनसैचुरेटेड अल्कोहल है ना, देखो है नहीं, एक दो तीन चार कार्बन है, दो तीन और दो पाँच और दो सात और एक आठ हाइड्रोजन है, तीन और तीन छह और दो आठ है, ऑक्सीजन एक है, इधर भी एक है, और फंक्शनल ग्रुप यहाँ एल्डिहाइड है, यहाँ कीटोन, और यहाँ क्या हो गया, अल्कोहल हो गया, ठीक है। अच्छा ये जो है भाई डबल बॉन्ड है तो बी are to water से B R two B R two water के ब्राउन कलर को डिकलराइज करेगा, और ये आपका एन ए से भी रिएक्ट करेगा, पर N A H C O three से रिएक्ट नहीं करेगा, है ना, एन ए से तो करेगा। यहाँ ओ एच है फंक्शनल ग्रुप, और भी बन सकता है ये unsaturated C H two double bond C H C H two O C H three, है ना। अच्छा ये मान लिया वन है, ये मान लिया टू है, वन टू को क्या हम बी are to water से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, जरा ये बताओ सर। लेफ्ट वाला रिएक्शन में ब्यूटेनेट क्या नहीं कर सकते, है ना, क्योंकि दोनों ही बी are to water से रिएक्ट कर जाएँगे, दोनों में ही क्या है, डबल बॉन्ड है, है ना। इसमें से एन ए से कौन रिएक्ट करेगा, पहला वाला दूसरा वाला, एन ए से, एन ए से पहला वाला, दूसरा वाला नहीं करेगा क्योंकि एच नहीं है, एच नहीं है, ठीक है। चलो और भी बन सकते हैं ना इसके, आप रिंग चेन बना दो भाई, ये चेन है, इसमें डी यू एक है, है ना, तो डी यू एक है तो रिंग का भी तो डी यू एक होता है, तो इसमें क्या बना दोगे, चलो चार कार्बन का ये बना दो और एक यहाँ ओ एच लगा दो, तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ बन सकता है ये, है ना, इसमें डी यू एक है, बोलो यस और नो, अरे बताओ, बन सकता नहीं बन सकता? बन सकता है, यस। और ये भी तो बन सकता है, ये भी है ना, और भी बहुत सारे बन सकते हैं। बनाते जाओ बनाते जाओ, बहुत सारे बन सकते हैं। ये भी तो बन सकता है इपॉक्सी। एक दो तीन चार है क्या कार्बन? चलो एक और ये बना दो, इसको क्या बोलते हैं? इपॉक्सी। ऐसे काफी सारे बन सकते हैं। कीटोन को साइक्लिक में नहीं लाओगे बेटा, कीटोन को साइक्लिक में लाते डी दो हो जाएगा। आपको सबसे पहले आइसोमर बनाने के लिए मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रखते हैं, ठीक है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अलग हो जाएगा, कीटोन को आपने साइक्लिक में ले लिया तो, ठीक है ना। अच्छा, नाइट्रो का, नाइट्रो का नाइट्राइट होता है फंक्शनल आइसोमर, तो जल्दी जल्दी लिख लो नाइट्रो। जैसे ये बेटा आर एन ओ टू, इसका होगा R O N O, molecular formula same, लेकिन नेचर ऑफ फंक्शनल ग्रुप अलग है ना। एग्जाम्पल करते रहेंगे बाद में, पहले आप लिखो इसको। ऐसे ही साइनाइड का फंक्शनल आइसोमर होता है आइसोसाइनाइड, ये आर सी एन का क्या होगा? R N C, C N का क्या होगा? आइसोसाइनाइड, ठीक है। इसी तरह से primary, secondary, tertiary amine, they are functional isomer. जैसे एग्जांपल है ये C H three C H two C H two N H two, है ना, इसका फंक्शनल आइसोमर ये बन गया N H C H two C H three, इसका फंक्शनल आइसोमर ये बन गया टर्शरी अमाइन, है ना। ये बेटा टर्शरी अमाइन, ये है सेकेंडरी अमाइन और ये है प्राइमरी अमाइन। तो primary secondary amine are functional isomer. Primary secondary tertiary alcohol functional isomer नहीं होंगे। इसमें देखो फंक्शनल ग्रुप चेंज हो गया, एन एच टू है यहाँ, एन एच है वहाँ एन है। तो लिखो primary secondary tertiary amine are functional isomer. Amide का भी, हाँ अमाइड का भी फंक्शनल आइसोमर बन जाता है आदित्य। चलो मिटा दूं। देखो ऐसे ही ना बेटा, आ, आइन का फंक्शनल आइसोमर आइन का डाइन बन जाता है, है ना। जैसे ये C H three C triple bond C C H three, तो क्या बन जाएगा ये C H two double bond C H double bond C H, ठीक है। ऐसे ही ईन का फंक्शनल आइसोमर इन एन में कन्वर्ट हो जाए साइक्लो, जैसे ये है C H two double bond C H C H two C H three है, तो ये क्या बन जाएगा, ये रिंग बना दोगे, रिंग। ये दोनों फंक्शनल आइसोमर बोलोगे, बोलोगे नहीं बोलोगे? ठीक है ना, बताओ भैया। डबल बॉन्ड है, ये बी are to water से रिएक्ट करेगा, वो ना करेगा, ये अल्कलाइन के मोनोफोर से करेगा, वो नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, आयन का साइक्लो एल्केन भी बन सकता है। इनको रिंग चेन आइसोमर भी बोलते हैं। और रिंग चेन आइसोमर क्या होते हैं, फंक्शनल आइसोमर होते हैं। भाई रिंग से चेन या चेन से रिंग बन गया, ठीक है। हाँ, रिंग चेन आइसोमर भी बोलेंगे, इसलिए अलग से नहीं कराऊँगा मैं रिंग चेन को, इसी में आपको बता दिया। तो रिंग चेन आइसोमर क्या होंगे, फंक्शनल आइसोमर होंगे, ठीक है। हाँ, आइन को और डाइन को भी फंक्शनल आइसोमर बोलोगे। भाई ट्रिपल बॉन्ड था वो डबल में कन्वर्ट हो गया। हम्म। इमाइन क्या होता है, तेजस बार बार पूछ रहा है इमाइन। इमाइन ये होता है भाई C H three C H double bond N H, इसको बोलते हैं imine, I M I N E, imine, ठीक है। अगर ये बना दें हम C H two double bond C H N H two, ये क्या होगा, इसको बोलते हैं इनेमाइन। ये भी फंक्शनल आइसोमर हो गए क्या, देखो जरा, ये फंक्शनल आइसोमर हो गए क्या, है ना। C H double bond N H, ये है इमाइन, और ये क्या हो गया, इनेमाइन। दोनों अलग-अलग फंक्शनल ग्रुप है, तो इनको फंक्शनल आइसोमर बोलोगे। आईयूपीएसी नेम लिख लोगे, चलो ठीक है ना। या C double bond N H है, सी डबल बॉन्ड सी, उसको इनेमाइन बोलते हैं, नाम भी ध्यान रखना बेटा इसका, इनेमाइन, इनेमाइन देखो है ना, इनेमाइन ये एमाइन, ये भी फंक्शनल आइसोमर है, लिख लो। इमाइन का इनेमाइन होगा, इमाइन का फंक्शनल आइसोमर इनेमाइन होगा। इमाइन ये है, इनेमाइन ये है। C H double bond N H imine, C H two double bond C H N H two क्या होगा, इनेमाइन। ऐसी देखो ये बना के देखते हैं ना, C H three C H two N O two है ना, और ये C H three C H double bond N O H, ये आपस में होंगे क्या फंक्शनल आइसोमर दोनों, जरा देखना ये फंक्शनल आइसोमर होंगे क्या, होंगे ना। इसको बोलते हैं बेटा नाइट्रो, नाइट्रो, और इसको बोलते हैं AC nitro, A C I, AC nitro है फंक्शनल आइसोमर। देखो तो जो हमने पढ़ा है, किताबों में लिखे होते हैं, है ना, अगर उसके अलावा भी कुछ आता है तो हम बता तो सकते ही हैं, है ना। ये थोड़ा कि रट्टा ही मारना है, बता सकते हैं आराम से। नाइट्रो ये है, सी नाइट्रो भाई यहाँ पर एनओ टू है, यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप अलग हो गया। केमिकल प्रॉपर्टी इन दोनों की अलग अलग होंगी, होंगी नहीं होंगी? चलो नोट कर लो। देखो इसके बाद हेडिंग डालो, टोटोमेरिज्म भी बहुत इंपॉर्टेंट है, टोटो, और इसको मुझे दोबारा भी कराना पड़ता है क्योंकि इसमें कुछ एग्जाम्पल में जीओसी भी आ जाती है। जब बुकलेट करोगे ना तो कुछ एग्जाम्पल में जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी आती है। तो आज मैं आपको इसका आइडिया दूंगा ताकि आपके नॉर्मल क्वेश्चन ना बचे। अनसैचुरेटेड अल्कोहल का कीटोन आइसोमर बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। वैसे अनसैचुरेटेड अल्कोहल का कीटोन हो सकता है, ठीक है। टोटोमेरिज्म, टोटोमेरिज्म को डायनेमिक आइसोमेरिज्म भी बोलते हैं, डायनेमिक आइसोमेरिज्म भी बोलते हैं। टोटोमेरिज्म को डायनेमिक आइसोमेरिज्म भी बोलते हैं। बहुत सारे नाम है टोटोमेरिज्म का, क्रिप्टोमेरिज्म भी होता है, कैटाइनोट्रॉपी एनाइनोट्रॉपी भी होता है। चलो, है क्या टोटोमेरिज्म? है तो आइसोमेरिज्म ही। होता क्या लिखो टोटोमेरिज्म, लिखो it involves, it involve migration of, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसलिए काफी डिटेल में भी कराया जाता है। It involves migration of hydrogen या proton, hydrogen from one atom to another, एक एटम से दूसरे एटम पर हाइड्रोजन माइग्रेट कर जाता है, ठीक है। इस फिनोमिना को बोलते हैं tautomerism. It involves migration of hydrogen from one atom to another, ठीक है। एक एटम से दूसरे एटम पर हाइड्रोजन माइग्रेट कर जाता है। जैसे ये है C H three C H O, तो C H two double bond C H O H. देखो हाइड्रोजन कार्बन से ऑक्सीजन पे चला गया, डबल बॉन्ड यहाँ था फिर यहाँ आ गया। इसको बोलते हैं कीटोफॉर्म, इसको बोलते हैं इनोल।
है ना? बेस की प्रेजेंस में या एसिड की प्रेजेंस में कुछ भी हो सकता है। तो इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन माइग्रेट करता है एक एटम से दूसरे एटम पर। क्यों करता है, सबका रीजन बताऊँगा, ऐसा नहीं कि अपने आप ही माइग्रेट कर जाए, ठीक है। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसमें मैकेनिज्म भी आएगी। पहली बार पढ़ाऊँगा थोड़ा कम समझ में आएगा, दूसरी बार जीओसी होने के बाद फिर कराया जाएगा, पर आपको पहली बार में कोशिश करनी है, बुकलेट के क्वेश्चन की भी कोशिश करनी है। दोबारा करेंगे तो सारी चीजें और क्लैरिटी से आ जाएँगी। हाँ, फंक्शनल आइसोमर जैसा होता है, बिल्कुल सही बात है गौरांगी। गौरांगी कह रही है फंक्शनल आइसोमर, बिल्कुल ही फंक्शनल आइसोमर है, ठीक है। इसमें कीटो है, इसमें क्या इनोल है। Tautomers are always functional isomer, लिखो tautomers are always functional isomer. Tautomers हमेशा फंक्शनल आइसोमर होंगे। आगे लिखो, tautomerism catalyse by it catalyse by acid और बेस। एसिड और बेस डालोगे तब होगा ये माइग्रेशन हाइड्रोजन का एक एटम से दूसरे एटम पर। लिख लो, इट कैटलाइज बाय एसिड और बेस। दूसरा, tautomers are always exist in dynamic equilibrium. Tautomers are always exist in dynamic equilibrium. इससे बनतेगा, इससे बनेगा, ऐसे बनता जाता है। Tautomers are always exist in dynamic equilibrium. What is dynamic? Dynamic मतलब चलता रहता है, इससे ये, इससे ये, ठीक है। लिख लिया? देखो है टोटोमर्स फंक्शनल आइसोमर है, यहाँ कीटो है, यहाँ पर क्या है, इनोल है, ओ एच है, यहाँ सीओ है, यहाँ पर क्या है, ओ एच है। डायनेमिक क्या है बेटा? डायनेमिक मतलब चलते रहना, डायनेमिक समझते हो ना, इससे ये बना, इससे ये बना। देखो इक्विलिब्रियम तो आएगा, मान लिया ये 99.9% है, ये 0.1% है सॉल्यूशन में, तो ये 99.9 रहेगा, ये 1% रहेगा, पर ये चलता रहेगा, ये इसमें फिर उतना ही इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इधर जाएगा फिर इसमें इसमें कन्वर्ट, ऐसे चलता रहता है, ठीक है। चलो मिटा दूँ। अब एक चीज ध्यान रखना बेटा, हाँ मोशन इन मोशन, ये सीओ है, ये फंक्शनल ग्रुप है, इसके बगल वाले कार्बन को बोलते हैं अल्फा कार्बन, ठीक है। जो ग्रुप होता है सीओ, उसके बगल वाले कार्बन को बोलते हैं अल्फा कार्बन, सीओ के बगल वाले कार्बन को बोलते हैं अल्फा कार्बन। अल्फा कार्बन से ही अटैच हाइड्रोजन हटता है, अल्फा कार्बन से ही अटैच हाइड्रोजन हटता है, ठीक है। क्यों हटेगा, मैं पूरी मैकेनिज्म बताऊँगा आपकी। पहले तो कौन से कंपाउंड क्या अल्फा होता है क्या बीटा होता है, पता है?
जो ग्रुप के बगल वाला, इसके बगल वाला जो कार्बन होता है वो अल्फा कार्बन होता है, ठीक है, दोनों साइड भी हो सकता है और क्या, ठीक है। चलो अब अल्फा ही क्यों माइग्रेट करता है वो बाद में देखते हैं, पहले देखते हैं कि कौन-कौन से कंपाउंड टोटोमेरिज्म शो कर सकते हैं, है ना। लिखो कंडीशन लिख लो, है ना, कंडीशन फॉर टोटोमेरिज्म, इसका सबका रीजन मालूम चलेगा, अभी लिखो फिलहाल। कंडीशन फॉर टोटोमेरिज्म, पहली कंडीशन लिखो, at least one multiple bonded electronegative atom, at least one, one multiple bonded electronegative atom must be present, must be present in compound. जैसे C double bond O, C double bond N, N double bond O, etcetera. At least one multiple bonded electronegative atom must be present in the compound in one of the isomer, किसी भी एक में। लिख लिया? मल्टीपल बॉन्डेड इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम समझे, C double bond N, N double bond O, है ना। इसका तुम आइसोमर बनाओगे तो उसमें नहीं होगा, ये ध्यान रखना, दोनों में, दोनों में से किसी एक में। अब जैसे कीटो में था, है ना, सुनना ध्यान से, कीटो में सी डबल बॉन्ड ओ था, पर उसका इनोल बनाया तो क्या आ गया था, डबल बॉन्ड कार्बन पर ओएच। अगर डबल बॉन्ड कार्बन पर ओएच मिल गया तो उसको बोलोगे टोटोमेरिज्म शो करेगा, करेगा भाई, उससे कीटो बन रहा है नहीं, ध्यान रखना, ये नहीं कि पूरा बिना सोचे समझे रट मारा। जैसे ये है, हमने ये दे दिया, तो क्या ये टोटोमेरिज्म शो करेगा? भाई ये सी डबल बॉन्ड है, ये अल्फा और ये भी क्या है, अल्फा, ठीक है। तो इसका क्या बनी, मल्टीपल बॉन्डेड इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। अब ये बन गया इसका इनोल, है ना, इसे क्या बोलेंगे, इनोल, इसे क्या बोलेंगे, कीटो। तो देखो यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ था तो ये इसमें कन्वर्ट हो गया। अब यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ नहीं है, इसको बोलोगे अगर दे दिया एग्जाम में कि भाई ये कंपाउंड टोटोमेरिज्म शो करेगा तो क्या बोलोगे, यस, इससे बन तो रहा है, कीटो बन तो रहा है, पर मैं कीटो की कंडीशन लिखा रहा हूँ किसी एक की, है ना, समझना ध्यान से। चलो इसके बाद second, second, at least, at least one alpha hydrogen must be present in compound. At least one alpha hydrogen must be present in compound. At least one alpha hydrogen must be present in compound. Alpha hydrogen क्या होगा? जो अल्फा कार्बन से अटैच होगा। अल्फा हाइड्रोजन क्या होगा? जो अल्फा कार्बन से अटैच होगा। ऐसा क्यों होता है? अभी मैकेनिज्म से समझ में आएगा तुम्हें। ये भी नहीं रटना कि ऐसे ही होता है। अभी फिलहाल लिख लो, है ना। यही क्यों हटता है, अल्फा ही क्यों हटता है, नोट कर लिया। कम से कम एक अल्फा हाइड्रोजन का होना जरूरी है। अल्फा हाइड्रोजन क्या होगा? ग्रुप के बगल वाला carbon alpha carbon, alpha carbon से अटैच हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन, है ना। तो ये कंडीशन होगी दोनों भाई।
ये सर दोनों
इस कंपाउंड में दोनों कंडीशन है, इस कंपाउंड में दोनों कंडीशन है। सी डबल बॉन्ड ओ है, मल्टीपल बॉन्डेड इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, और इसके बगल वाला कार्बन क्या होता है? अल्फा। अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन अटैच है, है। रिदम कह रहा मोर एसिडिक होता है, सही बात है, इसलिए हटता है, है ना। पूरा हटा के दिखाएँगे, पूरी मैकेनिज्म कराएँगे, अभी फिलहाल ध्यान दो। अच्छा, ये कंपाउंड दे दिया, ये टोटोमेरिज्म शो करेगा, तो तुम्हें खुद ही ध्यान रखना है। ये दे रखा है, इसका ये बनाओ या इससे ये बनाओ, ठीक है। डबल बॉन्ड कार्बन पर OH है, तो इसका मतलब टोटोमेरिज्म शो कर रहा है, ठीक है भाई, लिख लिया। थर्ड, इफ, हाँ, if alpha carbon is sp2 या alpha carbon is double bonded, लिखो जरा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Alpha carbon is double bonded, then at least one hydrogen must be present on gamma carbon. पर ध्यान रखना ये जरूरी है कि गामा कार्बन क्या होना चाहिए, sp3 होना चाहिए, तभी हटेगा। गामा कार्बन क्या होना चाहिए, sp3। दोबारा सुन लो, अगर अल्फा कार्बन डबल बॉन्डेड होगा, अगर अल्फा कार्बन डबल बॉन्डेड होगा तो वो वाला हाइड्रोजन टोटोमेरिज्म में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। अगर अल्फा कार्बन डबल बॉन्डेड है तो फिर क्या देखेंगे, गामा कार्बन। अगर गामा कार्बन पर एक भी हाइड्रोजन होगा तो वो टोटोमेरिज्म में पार्टिसिपेट करेगा। गामा कार्बन कब देखेंगे, जब अल्फा कार्बन डबल बॉन्डेड होगा। लेकिन गामा कार्बन क्या होना चाहिए, sp3 होना चाहिए, मतलब सिंगल बॉन्डेड होना चाहिए, है ना। एक बार फिर दोबारा कंडीशन सुनो। एल, पहले तो हमें अल्फा ही देखना है, लेकिन जब अल्फा डबल बॉन्डेड होगा तो क्या देखेंगे, गामा कार्बन। तब क्या देखेंगे, गामा कार्बन। अगर गामा कार्बन क्या होना चाहिए, सिंगल बॉन्डेड, मतलब गामा कार्बन पर कम से कम एक हाइड्रोजन, लेकिन गामा कार्बन क्या होना चाहिए, sp3 hybridise. Gamma carbon क्या होगा, sp3 hybridise. अभी एग्जाम्पल तो बहुत सारे दूँगा बेटा।
अब गामा कार्बन भी एब्सेंट हो तो मैकेनिज्म से खुद मालूम चल जाएगा, तुम्हें कुछ ना याद करना पड़ेगा। फिर मैकेनिज्म, ये तो मैकेनिज्म से ही रिजल्ट आया तो मैंने पहले आपको लिखा दिया। ड्रॉपर में पढ़ा रहा होता तो पहले मैकेनिज्म से करा के दिखाता, क्योंकि उन्होंने पहले पढ़ी होती है थोड़ी बहुत। चलो लिख लिया है? चलो पहले तो आपको बताना है कौन से कंपाउंड टोटोमेरिज्म शो करेंगे, पहले ये बताना है ना, कल देखेंगे मैकेनिज्म इसकी। लिखो, which of the following compound can show tautomerism, which of the following compound can show tautomerism. अभी ये चलने वाला है काफी, लिखते जाओ जरा, है ना, कंडीशन ध्यान रखना। पहले अल्फा कार्बन देखना है, अल्फा कार्बन पर हाइड्रोजन है तो टोटोमेरिज्म शो करेगा, नहीं है तो नहीं करना। अगर अल्फा डबल बॉन्डेड है तो क्या देखना है, गामा देखना है। जरा बताओ इतनी आराम से सोचो, बोलो। अल्फा बीटा फिर गामा, अल्फा के बाद बीटा, बीटा के बाद गामा,
तो मतलब जो फंक्शनल ग्रुप से अटैच
अल्फा फिर उससे अटैच बीटा, उससे अटैच गामा। आराम से, जल्दीबाजी नहीं करनी, देखनी है तीनों कंडीशन, है ना। पर ये तीनों कंडीशन ही मैंने क्यों लिखाई है उसका रीजन भी बताऊँगा नेक्स्ट क्लास में। देखो पहला करेगा सो, देखो सी डबल बॉन्ड हो तो है मल्टीपल बॉन्डेड इलेक्ट्रॉनिक एटम, और उससे अटैच क्या अल्फा, अल्फा पर हाइड्रोजन नहीं है। ये बीटा होगा, ये गामा होगा, डेल्टा, है ना। और गामा कब देखते हैं, जब अल्फा डबल बॉन्डेड हो, पर गामा पर हाइड्रोजन है पर वो भी क्या sp2 है, गामा वाला क्या होना चाहिए sp3, तो ये शो नहीं करेगा। ये शो करेगा सेकंड वाला, ये अल्फा इस पे तो हाइड्रोजन नहीं है पर यहाँ तो है, ये करेगा। सी डबल बॉन्ड हो तो है पर अल्फा कार्बन पर हाइड्रोजन नहीं है, ठीक है। फोर करेगा नहीं करेगा, ठीक है। फिफ्थ करेगा नहीं करेगा, अल्फा डबल बॉन्डेड है अल्फा कार्बन से, अल्फा कार्बन डबल बॉन्डेड होता है तो क्या देखते हैं गामा, गामा तो है ही नहीं, है ना? डबल बॉन्डेड कार्बन का अटैच हाइड्रोजन माइग्रेट नहीं करता है, वो टोटोमेरिज्म में पार्टिसिपेट नहीं करता है। मैंने आपको लिखाया था। अल्फा तो है डबल बॉन्डेड, सिक्स करेगा, ये अल्फा ये अल्फा पर यहाँ से तो है, यहाँ से शो कर जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये है, यहाँ पर नहीं, यहाँ तो है, करेगा ये, ये करेगा। देखो ये अल्फा, ये बीटा और गामा, और गामा क्या है, sp3 है। तो मैंने आपको बताया अगर अल्फा डबल बॉन्डेड होता है तो कम से कम एक हाइड्रोजन कहाँ होना चाहिए, गामा पर, पर गामा क्या होना चाहिए, sp3 होना चाहिए। ठीक बात है भाई। एल डबल बॉन्डेड कार्बन से attach hydrogen will not migrate, will not participate in tautomerism में। अगर अल्फा डबल बॉन्डेड है तो गामा कार्बन पर हाइड्रोजन होना चाहिए, यहाँ नहीं है तो नहीं कर रहा था, यहाँ पर कर रहा है। लेकिन एक कंडीशन है, क्या कंडीशन है कि गामा कार्बन क्या होना चाहिए, sp3। इसका भी रीजन ऐसा ही क्यों है, तुम्हें समझ में आएगा जब मैं हटाऊँगा, मैकेनिज्म दिखाऊँगा, कराऊँगा, चाहे कम समझ में आएगा, अगली क्लास में मैकेनिज्म बताऊँगा, ज्यादा से अच्छे समझ में आएगा जब जीओसी करने के बाद, ठीक है। चलो इधर देखो, ये करेगा नाइन्थ, क्या नाइन्थ बताओ
गामा पे तो होगा
करेगा, तो ये अल्फा बीटा और गामा, गामा sp3 भी है, सो करेगा। टेन करेगा, टेन
नहीं करेगा।
अल्फा डबल बॉन्डेड है पर गामा कार्बन पर हाइड्रोजन नहीं है तो नहीं करेगा। इलेवन करेगा, करेगा नहीं करेगा? देखो अल्फा कार्बन पर हाइड्रोजन नहीं है पर गामा पर है, पर बेटा गामा तो तब देखते हैं जब अल्फा क्या हो, डबल बॉन्डेड, तो ये सो ट्वेल्व करेगा, सो ट्वेल्व करेगा भाई। ओ एच सुनो, ये मैंने इनॉल फॉर्म बना दी है, ये इसकी इनॉल फॉर्म है, डबल बॉन्ड कार्बन से ओ एच, ठीक है। चलो समझ में आया कौन करेगा कौन नहीं करेगा, ये बताओ कौन सो करेगा कौन नहीं करेगा, समझ में आया ये? ठीक है, कल बताएँगे क्यों सो करेगा क्यों सो नहीं करेगा। ट्वेल्व बेटा इनॉल फॉर्म है, कीटो की इनॉल फॉर्म है, जब कीटो करेगा तो इनॉल भी करेगा, तो ये भी एक, एक कंडीशन होगी डबल बॉन्ड कार्बन से OH, ठीक है।